दूनिया की साथ सबसे शानदार और विशालकाई जहाज दूस्तू नंबर एक पर बात करेंगे उन शिप्स की जो पानी में विंड पाउर प्रांट बनाने के काम में लिए जाते हैं सबसे पहले इस जहाज के मदद से समुद्र में पिलर सैट किये जाते हैं जो कि कम से कम पांच हजार फीट तक गहरे हो सकते हैं इसके बाद इस जहाज पर क्रेन की मदद से विंट अर्बाइन के पाइप सेट किये जाते हैं जो कि 303 फीट तक की हाइट की होते हैं बता देखिए कि ये क्रेन्स 9500 तन तक का वजन उठा सकती है दुनिया के सबसे बड़े आइस ब्रेकर शिप की अधी बात करें तो रशिया का बनाय यह शिप दुनिया का सबसे बड़ा आइस ब्रेकर शिप है यह शिप आर्किटेक महासागर में 6 फीट से बिस ज़्यादा बर्फ में चलाए जाते हैं इस जहाज की सबसे खास बात तो ये है कि इसमें फ्यूल भरने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये जहाज पूरी तरह से नुकलियर पाउर पर चलता है। अब तक दुनिया भर में ऐसे आइस प्रिकर शिप सिर्फ दस ही बने हैं, जिन में इसे सबसे बड़ा ये जहाज रसिया में मुझूद है। इस क्रूज शिप में लगबग 9000 लोग एक साथ सफर कर सकते हैं। इस शिप वन दूर से देखने पर आपको लग रहा होगा कि इस शिप में चार पिलर्स लगाए गए हैं। और पता नहीं किसली। लेकिन थोड़ा जूम इन करने पर आप देखेंगे कि ये पिलर्स घूम भी रही हैं। दरसल ये पिलर्स जहाज के मुवमेंट को मैगनेस इफेक्ट की मदद से कंट्रोल करती हैं। मैगनेस इफेक्ट को आप इस वीडियो की मदद से काफी अच्छे से समझ सकती हैं। कौर तलब है कि इस सिस्टम की मदद से ये जहाज 40 प्रतिशा तक फ्यूल की बज़ट कर सकती हैं। PLANET SOLAR PLANET SOLAR नाम की इस बोट को LARJEST SOLAR-POWER BOAT भी कहा जा सकता है। इस बोट को जर्मनी में बनाय गया था। हलागि ये बोट किसी भी काम में नहीं ली जाती। लेकिन कमपनी ने इसे जहाज और बोट्स को सोलर पावर पर चला कर फ्यूल की 100 प्रतिश्यत बच्चत करने का मैसेज देनी के लिए बनाय था. City of St. Petersburg इस जहाज को किसी प्लेन की तरह डिजाइन किया गया है जिससे इस पर लगने वाला एयर प्रेशर 50% तक डिक्रीज हो जाता है आपको जानकर हैरत होगी कि ये जहाज हर साल लगबग 800 तन फ्यूल की बचट कर देता है. तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें धन्यवाद.